नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज फिर मैं लेकर आया हूं बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग मोरल स्टोरी। इसके साथ ही आपको बहुत ही नए नए वर्ड्स की मीनिंग जानने को मिलेगा। ग्रामेटिकल पोर्शन तो हमेशा हम कवर करते ही हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट नहीं करते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है द बोस्टफुल रेसलर। रेसलर का मतलब क्या होता है? पहलवान। बोस्टफुल यानी क्या होता है? डींगे मारने वाला, जिसे सेखी बघारना बोलते हैं ना, तो डींगे मारने वाला पहलवान जो अपनी बड़ाई मारते रहता है। देख सकते हो पहलवान है, राजा है, क्या क्या होता है अभी देखिए स्टोरी में, इंटरेस्टिंग स्टोरी है। Once a tall, handsome, well-built wrestler visited a king's royal court. इसका translation देखते हैं। वंस एक बार, अ टॉल एक ऊंचा, टॉल यानी क्या होता है? ऊंचा लंबा बोलते हैं ना वो, हैंडसम, हैंडसम का मतलब होता है आकर्षक, सुंदर, वेल बिल्ट यानी वेल बिल्ट को हम क्या बोल सकते हैं? मजबूत, रेसलर यानी पहलवान, विजिटेड, विजिट करना यानी बोलता है मिलने जाना, है ना, मिलने गया, अ किंग्स राजा के, रॉयल कोर्ट यानी शाही, कोर्ट यानी होता है दरबार, रा, रा, राजा के शाही दरबार मिलने के लिए गया। वैसे विजिट करना यानी यात्रा करना, भेंट करना भी बोलते हैं। He said to the king, उसने कहा, वह कहा ऐसे तो नहीं होगा, ही यानी वह भी होता है, उसने भी हम यूज करते हैं। तो उसने कहा टू द किंग यानी राजा से, ये प्रपोजिशन है, किससे कहा, कहाँ गया, तो टू प्रपोजिशन का यूज करते हैं। राजा से कहा, क्या कहा देखिए, योर मैजेस्टी यानी उसे हम हे महाराज ऐसे बोलते हैं ना, वो योर मैजेस्टी कहते हैं इंग्लिश में। हे महाराज, I am very healthy, I am मैं हूं, वेरी यानी बहुत, हेल्दी यानी क्या होता है तंदुरुस्त, मैं बहुत तंदुरुस्त हूं। And my body is full of strength, और मेरा शरीर इज यानी है फुल ऑफ स्ट्रेंथ, तो स्ट्रेंथ का मतलब होता है ताकत, ताकत से भरा हुआ है, फुल ऑफ यानी भरा होना है ना, ताकत से भरा हुआ है मेरा शरीर। And sorry, I can drink hundred litres of milk a day. I can drink, can यानी कुछ चीज कर सकते हो, एबिलिटी बताते हो, क्षमता बताते हो, तो कैन का यूज कर सकते हो, ठीक करते हैं मतलब। आई कैन ड्रिंक, मैं पी सकता हूं, हंड्रेड लीटर्स यानी सौ लीटर ऑफ मिल्क यानी दूध, अ डे यानी एक दिन में, एक दिन में सौ लीटर दूध पी सकता हूं। I can fight ten wrestlers at once, go single handedly. I can fight, तो आई कैन फाइट यानी क्या होगा, मैं लड़ सकता हूं, फाइट यानी लड़ना, कैन यानी सकना, तो मैं लड़ सकता हूं टेन रेसलर्स यानी दस पहलवानों से, एट वन, एट वन यानी एक बार में, गो सिंगल हैंडेडली, तो इसका मतलब होता है एक बार में अकेले, एक बार में अकेले, सिंगल हैंडेडली यानी अकेले, उसे सिंगल हैंडेडली बोलते हैं। अकेले एक बार में दस पहलवानों से लड़ सकता हूं।
I had once lifted a mountain on my head. I had once, है ना, और लिफ्टेड, तो लिफ्ट का थर्ड फॉर्म लिफ्टेड है, सेकंड थर्ड दोनों होता है, तो आई कैन लिफ्टेड। तो यहाँ पे आप देखिए हैड के साथ लिफ्टेड, तो हैड के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो लिया था, दिया था, चुका था, चुकी थी, पास्ट परफेक्ट टेंस। तो इसका मतलब क्या होगा, आई हैड वंस लिफ्टेड, एक बार मैंने उठाया था, लिफ्ट करने उठाना, ठीक है, उठाया था, अ माउंटेन, एक पहाड़ को, ऑन यानी पर, किस पर, माई हेड, मेरे सिर पर, हेड यानी होता है सिर, एंड और my fights with lions are well known. My fights मेरी लड़ाइयां, फाइट यानी लड़ाई और फाइट्स प्लूरल है, बहुवचन है, ऐसा लग गया तो मेरी लड़ाइयां विथ यानी से, किससे, लायंस यानी शेरों के साथ या शेरों से मेरी लड़ाइयां, आर यानी है वेल नोन। वेल नोन का मतलब क्या होता है, विख्यात हो जाना, प्रसिद्ध हो जाना, उसे हम वेल नोन कहते हैं, ठीक है। वो क्या है, प्रख्यात है, वो मशहूर है, जिसे हम उर्दू में कहते हैं मशहूर है मेरे साथ शेरों की लड़ाइयाँ। अब इसे ही तो सेखी बघारना बोलते हैं ना। आप देखिए, the king heard all the wrestlers tales. The king राजा ने, हर्ड यानी सुनी, हियर का सेकंड फॉर्म हर्ड यानी सुनी, ऑल यानी सभी, द रेसलर्स तो अपॉस्ट्रोफी है, कॉमन है, कहा की के, रेसलर्स यानी पहलवान की, टेल्स यानी बातों को, टेल्स यानी वैसे तो कहानियां भी होती है, बातें भी होती है, तो उसके सभी बातों को सुनी। एंड सीइंग हिम, और सीइंग यानी देखा, हिम यानी उसे, और उसे देखा। ही वॉज इम्प्रेस्ड, ही यानी वह, वॉज यानी थे, इम्प्रेस्ड। इम्प्रेस्ड होने का मतलब क्या होता है कि हम बोल सकते हैं प्रभावित होना, वे प्रभावित थे, ठीक है, इम्प्रेस से प्रभावित थे। He gave the wrestler a post to work on, he gave और उन्होंने दिया, क्या दिया, गिव यानी देना, गिव यानी दिया, द रेसलर पहलवान को, अ पोस्ट, पोस्ट यानी होता है पद, ठीक है, एक पद दिया, टू वर्क ऑन काम करने के लिए। भाई अलग अलग पोस्ट रहता है तो एक उनको भी पोस्ट दे दिया कि आप ऐसे हमेशा काम आओगे मेरे तो आपको रखते हैं, और ठीक है काम पे रख लिया। द किंग वॉज श्योर, है ना, राजा क्या था, श्योर यानी निश्चित था, उसे पक्का था, दैट की समडे यानी किसी दिन, his services would be needed, his यानी उसकी, सर्विसेज यानी होती सेवाएं, वुड बी यानी होंगी, क्या होंगी, नीडेड, नीडेड यानी जरूरत, है ना, कभी ना कभी तो उसकी जो, अ, उसकी सेवा है, उसका काम का, काम की जरूरत हमें पड़ेगी, तो काम होगी। The wrestler did not do much, पहलवान डिड नॉट यानी नहीं करता था, डू यानी कुछ काम करना, मच यानी ज्यादा, ज्यादा कुछ नहीं करता था। मोस्टली, मोस्टली यानी ज्यादातर, he used to tell his boastful tales, he used to, वह यूज टू का मतलब होता है कुछ चीज किया करता था, तो हम यूज टू का यूज करते हैं, वह किया करता था, क्या किया, टेल यानी बताना, ज्यादातर वह बताया करता था, हिस यानी उसकी या फिर अपनी बोल सकते हैं, बोस्टफुल टेल्स यानी वही डींगे भरी, डींगे सेखी भरी बातें बताया करता था। एंड और use to eat a lot, अब यहां पर भी यूज टू यानी क्या किया करता था, ईट यानी खाना, तो यूज टू ईट यानी खाया करता था, लॉट यानी बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा खाया करता, बस डींगे हाँकता था और बहुत ज्यादा खाया करता था। अब राजा भी खिलाते थे भाई, तभी तो ताकत रहेगा उसका। स्लीप अ लॉट यानी बहुत सोता था, अलॉट यानी बहुत ज्यादा को हम अलॉट का यूज करते हैं, बहुत ज्यादा सोता था। एंड और इंप्रेस द किंग, राजा को इंप्रेस करता था, प्रभावित करता था। विथ फॉल्स टेल्स, विथ यानी से, किससे, फॉल्स टेल्स यानी झूठी बातों से, झूठी कहानियों से राजा को प्रभावित करता था, खुश करता था। अब क्या हुआ, there was a high hill, there, अब देयर का मतलब केवल सब्जेक्ट के रूप में यूज करें, वॉज यानी था, अ हाई हिल एक ऊंची पहाड़ी थी, नियर यानी पास में, किसके पास में, द किंगडम्स यानी राज्य के बॉर्डर यानी सीमा, राज्य के सीमा के पास एक पहाड़ी थी। It so happen, it so happen यानी अक्सर होता था, क्या होता था, दैट की अक्सर होता था कि, हैपन यानी कुछ चीज होना, वाइल्ड एनिमल्स जंगली जानवर, फ्रॉम यानी से, कहां से, द फॉरेस्ट यानी जंगलों से, ऑन द हिल जंगलों से पहाड़ी पर, slopes on the hill slope, तो हिल स्लोप्स का मतलब क्या होता है, हम उसे बोलते हैं कि जो, अ, पहाड़ी का जो ढलान होता है ना, उसे हम हिल स्लोप्स कहते हैं। पहाड़ी के ढलानों से स्टार्टेड एंटरिंग, स्टार्टेड एंटरिंग यानी अंदर आना शुरू किया, जंगलों से पहाड़ पे चढ़ के उसके स्लोप से नीचे अंदर आना शुरू किया। द विलेजेस एट नाइट यानी गांव में, एट नाइट यानी रात को। अब एट का यूज नाइट के साथ करते हैं, लेकिन इवनिंग, एट इवनिंग नहीं बोलेंगे, एट मॉर्निंग नहीं बोलेंगे, हम क्या बोलते हैं, इन द मॉर्निंग बोलते हैं, इन द इवनिंग बोलते हैं, लेकिन रात के समय एट नाइट, इन नाइट नहीं होगा, ठीक है, ये चीज़ भी बता दिया मैंने। तो रात के, के समय गांव में वो प्रवेश किया करते थे, क्योंकि पहाड़ी से स्लोप था तो उतरते अच्छा बनता था। They use to spoil the standing crop, they use to, way use to, फिर आपको पता चले किया करते थे, क्या किया करते थे, स्पॉइल, स्पॉइल यानी होता है बर्बाद कर देना, ठीक है, वे बर्बाद किया करते थे the standing crop, standing crops यानी खड़ी फसलें, तैयार फसलें, उसे स्टैंडिंग क्रॉप्स कहते हैं। जो फसल पक जाया करते हैं तैयार फसल हो जाता है, उसे तैयार फसलें कहते हैं। तो उसे बर्बाद किया करते थे। एंड ऑफन, और अक्सर, यहाँ पे ऑफ्टन ऐसे पढ़ने में ऑफ्टन लग रहा है लेकिन टी साइलेंट होता है, टी को नहीं पढ़ते हैं लेकिन लिखते जरूर हैं, ऑफन ऐसे पढ़ते हैं, अक्सर, ऑफन यानी अक्सर या फिर हमेशा, है ना। और अक्सर क्या किया करते थे देखिए, हाँ, Attack poultry, poultry sorry, attack यानी हमला करते थे, पोल्ट्री, पोल्ट्री मतलब पोल्ट्री फॉर्म आप सभी को पता है, मुर्गी पालन जो करते हैं मुर्गियों को बोल सकते हैं। एंड कैटल और पशुओं को फॉर फूड यानी खाने के लिए, मुर्गियों को और पशुओं को खाने के लिए हमला किया करते थे उन पर। The people were scared, the people यानी लोग, वर यानी थे, क्या थे, स्केयर्ड यानी डरे हुए थे, टू गो आउट बाहर जाने से, है ना, बाहर जाने के लिए, एट नाइट यानी रात को बाहर जाने से वो डरा करते थे। ड्यू टू, ड्यू टू का मतलब के कारण, किसके कारण, फियर यानी ड्यू टू फियर यानी डर के कारण, ऑफ देयर अटैक्स, ऑफ यानी के, देयर यानी उनके, अटैक्स यानी हमलों के, उनके हमलों के डर के कारण वो रात को घर से बाहर निकलने को डरा करते थे, ऐसे, ठीक है, क्लियर हो गया, एक एक चीज समझ आ रहा है। अब क्या हुआ, दिस न्यूज रीच्ड, यह समाचार, रीच यानी पहुंची, रीच यानी पहुंचना, रीच्ड सेकेंड फॉर्म है, ईडी लगा हुआ है यानी पास्ट टेंस, पहुंची, समाचार पहुंची, द किंग्स ईयर राजा के, अपॉस्ट्रोफी काकी के, राजा के कानों तक। ही रिमेंबर्ड, उसने, है ना, उसे क्या हुआ, याद आया, रिमेंबर्ड यानी याद किया या फिर याद आया, दैट की the wrestler had told him, the wrestler पहलवान ने हैड के साथ टोल्ड, टेल का third form told, had told यानी कहा था, दिया था, लिया था, चुका था, चुकी थी, पास्ट परफेक्ट टेंस। तो पहलवान ने कहा था, हिम यानी उसे, many of his tales, many यानी बहुत से, ऑफ हिज टेल्स यानी उसकी बहुत से कहानियों में या बातों में बताया था कि ऑफ, uh, वेलर, अब ये वेलर यानी क्या होता है, वीरता, वेलर मतलब वीरता, अपनी बहादुरी के बारे में, वीरता के बारे में बताया था। ही कॉल्ड द रेसलर, उसने बुलाया, द रेसलर यानी पहलवान को बुलाया, एंड सेड और कहा, क्या कहा देखिए, you had once claimed, you had, अब यहां पर भी देखिए हैड के साथ claimed third form, you had once claimed यानी एक बार तुमने दावा किया था, क्लेम्ड किया यानी दावा करना, तो दावा किया था, क्यों किया था, फिर यहाँ पे हैड के साथ थर्ड फॉर्म, दिया था, लिया था, किया था, पास्ट परफेक्ट टेंस, तुमने दावा किया था दैट यानी कि यू हैड लिफ्टेड, अब यहां पर भी देखिए हैड लिफ्टेड, तो यहां पर भी बताया ना, उठाया था, गाया था, लिया था, तो वही, ये भी पास्ट परफेक्ट टेंस। तुमने बताया था कि यू हैड लिफ्टेड, तुमने उठाया था, लिफ्टेड यानी उठाया था, अ माउंटेन एक पहाड़ को, ऑन योर हेड अपने सिर पर, और ऑन यानी पर, ठीक है, अपने सिर पर पहाड़ को उठाया था। नाउ अब, इज द टाइम ये समय है, टू प्रूव साबित करने का, सिद्ध करने का, योर सेल्फ यानी खुद को साबित करने का ये समय है। There is a forested hill, अब देयर भी सब्जेक्ट रूप में उसकी इज यानी है, आ एक, फॉरेस्टेड हिल का मतलब होता है वन आच्छादित आ, वन आच्छादित पहाड़ी। आप इसका ये हिंदी बोल दिया मैंने, अब हिंदी में ही बताऊंगा। जंगलों से घिरा हुआ, जंगलों से भरा हुआ पहाड़ी है। नियर यानी पास में, अवर किंगडम, इसे बहुत से लोग आर भी पढ़ते हैं, ब्रिटिश एसेंट होता है और अमेरिकन, तो अंतर होता है, कई लोग अवर कई लोग आर पढ़ते हैं, ठीक है। तो अवर किंगडम्स हमारे राज्य के सीमा पे, ठीक है, वही बताया अभी कि जंगलों से घिरा हुआ एक पहाड़ी है हमारे राज्य के सीमा में। You must lift it, you must यानी तुम्हें करना चाहिए, मस्ट यानी जरूर करना चाहिए, लिफ्ट इट उसे उठाना चाहिए, तुम्हें उसे जरूर उठाना चाहिए। एंड शिफ्ट, शिफ्ट यानी खिसकाना, और खिसकाना चाहिए, और, और यानी या, खिसकाना चाहिए या थ्रो इट उसे फेंक देना चाहिए, थ्रो यानी फेंकना, समवेयर यानी कहीं भी, फार यानी दूर, फ्रॉम अस यानी हमसे, हमसे दूर कहीं और, हमसे दूर कहीं और, उसे या तो आप खिसका दो या तो उसे फेंक दो। दिस वे यानी इस प्रकार, माई पीपल यानी मेरे लोग, उसकी जो प्रजा थी है ना, will no longer be troubled, will यानी होंगे, नो लॉन्गर बी ट्रबल्ड यानी परेशान नहीं होंगे, ट्रबल्ड यानी होता है परेशान होना। और प्रजा को क्या बोलते हैं, अब पीपल यानी लोग होता है, प्रजा को हम जब सब्जेक्ट बोलते हैं ना, सब्जेक्ट यानी विषय, सब्जेक्ट यानी प्रजा भी होता है, राजा प्रजा, तो इंग्लिश में सब्जेक्ट यानी प्रजा भी होता है। तो यही बोल रहा है कि अगर ऐसे करते हो तो मेरे लोग को, है ना, अब क्या होगा, जानवरों से परेशानी नहीं होगी। किससे, बाय द एनिमल्स यानी जानवरों से। फ्रॉम दीज फॉरेस्ट, फ्रॉम यानी से, दीज यानी इन, फॉरेस्ट बहुत सारे जंगल है इसलिए दीज का यूज किया गया। केवल फॉरेस्ट लिखते हैं, ऐसे नहीं लिखते लास्ट में, तो दिस फॉरेस्ट यानी इस जंगल से, ऐसे होता, ठीक है। तो वही बोला कि भाई मेरे लोगों को अब जानवरों से परेशानी और ज़्यादा नहीं होगी यदि तुम ऐसे करते हो। अब भाई इसने क्या कहा देखिए, यस हाँ, योर मैजेस्टी हे महाराज हाँ, विल गो, तो ये एक्चुअल वी विल है, है ना, वी के बाद ऐसे विल है तो शॉर्ट में विल ऐसे बोल देते हैं। विल गो तो वी विल गो, हम जाएंगे, फ्यूचर टेंस विल लगाने गागी के आएगा ही आएगा future tense. We will go हम जाएंगे, देयर यानी वहां, इमीडिएटली आप बोलेंगे सर देयर यानी वहां आप बोल रहे हो, वहां पे देयर का यूज क्यों नहीं किए, तो भाई देयर यानी स्टार्टिंग में लगा सब्जेक्ट के रूप में, जिसे हम इंट्रोडक्टिव बोलते हैं, इंट्रोडक्टिव वर्ड के रूप में, तो वहां पे इसका मीनिंग नहीं निकालते, जबरदस्ती हम उसे लिखते हैं, सब्जेक्ट नहीं है तो देयर या इट का यूज करते हैं। लेकिन यदि बीच में है, एंडिंग में है, तो इसका मीनिंग निकालेंगे, देयर यानी वहां, हियर यानी यहाँ, देयर यानी वहां। इसलिए मैं यहाँ पे इसका मतलब बता रहा हूँ। तो बहुत से लोग कमेंट करते हैं सर वहां पे देयर का मीनिंग नहीं बताया, यहाँ बता रहे हो। तो ये है, जब एंडिंग में हो, बीच में हो, तो हम देयर का यूज करते हैं ज्यादातर। तो गो देयर है ना, हम जरूर वहां जाएंगे, इमीडिएटली यानी तुरंत, बट लेकिन बिफोर उसके पहले है ना, बिफोर पहले की, आई वॉन्ट टू, मैं चाहता हूं, ईट यानी खाना, समथिंग यानी कुछ, उससे पहले मैं कुछ खाना चाहता हूं, तभी तो ताकत आएगी। So he had a heavy lunch, तो ही हैड, अब आप बोलेंगे सर हैड है मतलब पास्ट परफेक्ट टेंस होगा, लेकिन आपको यहाँ क्लियर कर दूं, हैड के साथ आप बताइए कहीं पे कुछ खाना पीना लिखना है क्या, कोई वर्ब है कि नहीं। हैवी लंच, तो यहाँ पे खाने की बात नहीं हो रही, बस हैवी लंच। तो हैड का यूज हम और कब करते हैं, कुछ चीज भोजन ग्रहण करना, नाश्ता करना, लंच लेना, तो हम हैड का यूज करते हैं, ठीक है। हैड योर लंच, ऐसे ईट योर लंच हम नहीं बोलते, हैड यानी कुछ चीज लेना करना, उसे हैड का यूज करते हैं, तो हैड योर लंच ऐसे बोलते हैं, या हैड योर डिनर, ठीक है, या फिर अभी खाना तो हैव योर डिनर ऐसे बोलेंगे। तो हैव हैड का यूज उस टाइप से भी किया जाता है लंच, डिनर और ब्रेकफास्ट के लिए। So he had a heavy lunch यानी बहुत भारी लंच, यानी बहुत, अ, हैवी भोजन उसने किया, दोपहर का खाना को लंच कहते हैं। एंड देन, और तब, अकंपनीड, इसे हम अकंपनीड पढ़ते हैं, अकंपनीड यानी साथ में, ठीक है, फिर साथ में चलेगा, लास्ट पेज देखिए, साथ में किसके, द किंग, राजा के साथ, एंड द कोर्टियर्स, और द कोर्टियर्स यानी क्या होता है, कोर्ट यानी दरबार, कोर्टियर्स यानी दरबारियों, और दरबारियों के साथ, टू वेयर, वेयर यानी कहां भी होता है, जहां भी होता है, यहां पे जहां मतलब नहीं, जहां द हिल स्टूड, पहाड़ी खड़ी थी, स्टैंड यानी खड़े होना, स्टूड यानी खड़ा हुआ था, तो जहां पहाड़ी खड़ी थी वहां पे गए। Once there he took off his shirt, once एक बार में, देयर वहां, ही टुक उसने, टुक ऑफ यानी होता है निकाला, एक साथ है, टुक ऑफ यानी निकाला, हिज शर्ट, और उसने अपना शर्ट निकाल दिया। फ्लेक्स्ड हिज मसल्स, फ्लेक्स यानी होता है मोड़ना तोड़ना, से मसल को थोड़ा मोड़ तोड़ करते हैं, दिखाते हैं। हिज मसल्स अपने मांसपेशियों को थोड़ा तोड़ मरोड़ किया, मरोड़ा। And exercise a bit, a bit यानी थोड़ा सा, एक्सरसाइज यानी व्यायाम किया, एक्सरसाइज यानी व्यायाम करना, एक्सरसाइज्ड सेकेंड फॉर्म, व्यायाम किया, कसरत किया, अ बिट यानी थोड़ा सा व्यायाम किया। देन तब, ही सेड उसने कहा, टू द किंग राजा से, तब उसने राजा से कहा, आई एम रेडी यानी मैं तैयार हूं, to lift the hill, lift यानी उठाने के लिए, द हिल यानी पहाड़ी को, पहाड़ी को उठाने के लिए महाराज मैं तैयार हूं, योर मैजेस्टी हे महाराज, टेल मी मुझे कहो, मुझे बताओ, should I throw it into the next kingdom, should, should यानी क्या मुझे करना चाहिए, तो शुड का यूज करते हैं, कुछ चीज करना चाहिए तो शुड का यूज करते हैं। शुड आई क्या मुझे करना चाहिए, थ्रो यानी फेंकना, क्या मुझे फेंकना चाहिए, इट यानी इसे, इनटू यानी में, द नेक्स्ट किंगडम अगले राज्य में, यानी जो सामने हमारे जो आ, सामने वाला जो राज्य अगला राज्य है, क्या मैं वहां तक फेंक दूं, और या to the country across the sea, to the country यानी देश में, अक्रॉस द सी समुद्र के पार के देश में फेंक दूं। देखो भाई इसका भी उठाया तो है नहीं पहाड़ को, और बात देख लो, तभी तो बोला गया ना डींग मारने वाला, बोस्टफुल, और बोल रहा है कि पहाड़ को कहाँ फेंकूं महाराज, दूसरे राज्य में फेंकूं कि समुद्र के उस पार दूसरे देश में फेंक दूं।
I can do as you wish, I can do मैं कर सकता हूं, डू यानी करना, कैन यानी सकना, आई यानी मैं, मैं कर सकता हूं, एज यानी होता है जैसे, यू विश आपकी इच्छा, जैसी आपकी इच्छा मैं कर सकता हूं, बट लेकिन first you will have to call your man, you will have और टू, तो देखिए यहां पे थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, यू यानी आपको ये तो पता है, बट फर्स्ट यानी सबसे पहले, यू यानी आपको, विल लिखा हुआ है और have to, will have to यानी करना पड़ेगा, करना पड़ेगा तो हम विल हैव टू का यूज करते हैं। कुछ चीज करना पड़ता है तो हैव टू या हैज टू का यूज करते हैं। कुछ चीज करना पड़ा या करना पड़ता था तो हम हैड टू का यूज करते हैं, ध्यान देंगे। कुछ चीज करना पड़ा हैड टू, कुछ चीज करना पड़ता है तो आप बोलोगे आई हैव टू, कुछ चीज करना पड़ेगा तो आप बोलोगे आई विल हैव टू। लेकिन यहाँ पे उसे बोल रहा है तो ये बोल रहा है यू विल हैव टू, आपको करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? कॉल, कॉल यानी होता है पुकारना या बुलाना, आपको बुलाना पड़ेगा। योर मैन, आपके मैन यानी वही होता है सहायक, जो काम करने वाला आदमी को मैन कहते हैं, आपके आदमियों को बुलाना पड़ेगा। सो दैट, सो दैट यानी ताकि, है ना, ताकि they dig the hill out, they यानी वे, डिग यानी खोद सके, द हिल आउट, वे खोद कर क्या कर दे, पहाड़ी को आउट यानी बाहर निकाल दे, ऑफ यानी से किससे, द फर्म ग्राउंड, फर्म यानी होता है मजबूत, ग्राउंड यानी जमीन, मजबूत जमीन से पहाड़ी को उखाड़ दे, जमीन को खोद के। देखो अब ये बोल रहा भाई उन्हें बुलाओ खोदने के लिए। बिफोर आई लिफ्ट इट, है ना, इससे पहले कि मैं उसे उठाऊं, ऑन माई हेड। तो ये क्या बोल रहा है कि इससे पहले कि मैं उसे अपने सिर पर उठाऊं पहाड़ को, तो आप ऐसे, आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आदमियों को बुलाना पड़ेगा ताकि वे लोग पहाड़ के नीचे खोदें और पहाड़ को उस मजबूत जमीन से निकाल दे बाहर। अब देखो पहाड़ को निकालने बोल रहा है, उसके बाद ही मैं फेंकूंगा महाराज। देखिए पहाड़ी दिखा के चेहरा देख के मजा आ रहा है इसका, मेरे को फोटो देखना अच्छा लगता है, बचपन से चाचा चौधरी वगैरह बहुत पढ़ता था। एंडिंग आ गया। बट लेकिन यू सेड, तुमने कहा कि you could lift a mountain, you could तुम कर सकते हो, है ना, तो तुमने कहा था तो हम कैन के कुड का यूज करेंगे क्योंकि पास्ट टेंस की बात हो रही है। यू कुड तुम क्या कर सकते हो, लिफ्ट उठा सकते थे, उठा सकते हो, अ माउंटेन एक पहाड़ को। एक्सक्लेम द किंग, एक्सक्लेम यानी चिल्लाया, द किंग राजा ने चिल्लाया कि भाई तुमने तो कहा था कि तुम क्या कर सकते हो, पहाड़ को उठा सकते हो। दैट्स राइट, है ना, वो सही है, जो मैस्ट्री वो सही बात है। I can lift this hill, मैं उठा सकता हूं दिस हिल, इस पहाड़ी को मैं उठा सकता हूं, ऑन माई हेड मेरे सिर पर। बट लेकिन I can dig it, can't भी बोलते हैं, कैन भी बोलते हैं, आई कैन डिग इट, तो कैन क्या है एक्चुअल में जिन्हें नहीं पता है, और कैन नॉट यानी नहीं कर सकता, तो कैन नॉट उसे हम बोलते समय आसानी हो तो कैंट का यूज करते हैं। आई कैंट, मैं खोद नहीं सकता, इट यानी इसे, आउट यानी बाहर, ऑफ द ग्राउंड, मैं इसे जमीन के बाहर खोद नहीं सकता, पहाड़ सिर पे तो उठा लूंगा कोई खोद के दे दे तो, लेकिन मैं इसे खोद नहीं सकता महाराज।
I never claimed I could do that. I never मैंने कभी नहीं, नेवर यानी कभी, नो नॉट नहीं, लेकिन नेवर यानी कभी नहीं, मैंने कभी नहीं दावा किया था आई कुड डू दैट, मैं वैसा कर सकता हूं, मैंने ऐसे कभी दा-, दावा नहीं किया था कि मैं वैसा कर सकता हूं। हियरिंग दिस, एंडिंग हो गया, ऐसा सुनकर द किंग फेल्ट डिजेक्टेड, राजा को क्या महसूस हुआ, उदास, है ना, राजा हारा हुआ, उदास महसूस किया, खिन्न बोलते हैं डिजेक्टेड यानी, तो उसे बहुत ज्यादा उदास, उदासी फील हुई, महसूस हुआ। He had been cheated by a man, ठीक है, ये हम पैसिव वॉइस वगैरह भी यूज करते हैं इनडायरेक्ट सेंटेंस में, आप सभी को पता है ग्रामर में ये सब मैं आपको बता दूंगा। तो देखिए he had been cheated by a man, तो इसका मतलब क्या होगा, ही हैड बीन, तो उसे एक आदमी ने, उसे एक आदमी के द्वारा धोखा दिया था, धोखा दिया गया था, ऐसे उसे हैड बीन यानी कुछ चीज किया गया था, चीटेड यानी धोखा दिया गया था, बाय अ मैन एक आदमी के द्वारा, ठीक है, राजा को एक आदमी ने धोखा दिया था। हु, हु यानी कौन भी होता है, जो भी होता है, जो टोल्ड कहता था या बताता था, फॉल्स टेल, फॉल्स टेल झूठी बातें या झूठी कहानियां जो बताता था, टेल यानी बताना, टोल्ड यानी बताया था, ठीक है। The wrestler was of no use at all, अब जो पहलवान था वो क्या हुआ, was of no use at all, at all यानी बिल्कुल भी अब वो किसी भी काम का नहीं था। क्या काम का था बताइए, असली समय में तो बोल रहा खोद के दो, अब वो लोग खोद ही पाते तो फिर बात ही क्या था, खोद के हटा भी लेते वो लोग। तो भाई पहाड़ को खोदना कोई छोटी मोटी बात थोड़ी है, राजा को समझना था, राजा नहीं समझे, इसलिए उन्हें बहुत ज़्यादा उदास महसूस किया, खिन्न महसूस किया। तो इससे शिक्षा क्या मिलती है, false claims get you nowhere. False claim यानी जो झूठी बातें होती है, झूठी दावे होती हैं, गेट यू तुम्हें ले जाती है, नोवेयर यानी कहीं नहीं, तुम्हें कहीं भी नहीं पहुंचाती है, झूठी बातें तुम्हें कहीं भी आगे नहीं पहुंचा सकती है। इस चीज़ का ध्यान आपको देना होगा। जब कभी भी आप इंटरव्यू देते, कुछ भी काम के लिए आते तो आप ज़बरदस्ती झूठ मत बोलिए, नहीं नहीं मैं ऐसे कर लूँगा वैसे कर लूँगा, मान लीजिए वैसे करने के लिए कहेंगे, नहीं कर पाओगे तो भाई वो तो और एक बोल सकते हैं बेइज्जती ऐसे होती है ना, वो भी हो सकता है। और हमें कभी भी झूठी बातों से आगे बढ़ना नहीं चाहिए। इस स्टोरी का मोरल है, बाद में हमें पछताना ही पड़ता है, बेइज्जती अलग होनी है, हो सकता है दंड मिले, सजा मिले, तो हमें कभी भी झूठ बोल के ये सब चीज़ काम नहीं करना चाहिए। बहुत से लोग फर्जी फर्जी सर्टिफिकेट बना बना के जॉब लग जाते हैं, ठीक है, बाद में जब पता चलता है तो जॉब तो जाती है, रिकवरी भी होती है पूरी पैसे की, और उसके अलावा उनका इज्जत तो अलग जाता है। तो भाई जो आपके पास क्वालिटी है, जितना है जो आप कर सकते हैं वो बताइए, उसके हिसाब से आप काम कीजिए, वो सही बात है। तो आपने देखा पहलवान को बड़े बड़े डींग हाँकी। अब यहाँ पर राजा की भी गलती, भाई मुझे तो कोई आके बोलेगा कि पहाड़ को सिर पे उठा लूंगा तो शायद ही कोई मूर्ख आदमी होगा जो मान लेगा, है ना। अब स्टोरी थी तो भाई ऐसे बना दिया, हो सकता है राजा थोड़ा मंदबुद्धि रहा हो, क्योंकि भाई कितना भी बड़ा शरीर का आदमी आ जाए मेरे पास, मतलब दस फीट या पचास फीट का भी आदमी आ जाए, अब वो तो हो ही नहीं सकता है, वो बोलेगा पहाड़ को उठा लूँगा तो मैं तो मान नहीं सकता भैया कि हाँ ये भी नहीं मान सकते कि पचास फीट का आदमी हो। तो वही बात है, राजा ही थोड़ा मूर्ख रहा होगा। और हमें कभी भी, ये तो खैर एक एग्जाम्पल था, कहानी थी, लेकिन कोई भी ऐसे डींगे हाँकता है ना, उनकी बातों में मत आना है भैया आपको, अरे दो दिन में लखपति बना दूंगा, चार दिन में करोड़पति बना दूंगा, ऐसे कर दूंगा, ये ट्रिक है वो ट्रिक है सस्ते में, बिल्कुल भी डींगे हाँकने वालों के तो बात में आना ही नहीं चाहिए। जो आपको लगता है कि ये हो ही नहीं सकता तो उसके पीछे मत जाइए, बहुत उसको थोड़ा खोज कीजिए, रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही बात को मानिए। तो ये थी आज की स्टोरी, ये थी आज की मोरल। यदि थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज है भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म जन्मतिथि यानी श्री कृष्ण जन्माष्टमी, तो उसकी आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान श्री कृष्ण आप सभी को सफल बनाए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन सफल रहे। और आप सभी को बता दूं कि इसका जो स्क्रीनशॉट है ये मैं टेलीग्राम में दो तीन स्टोरी मैंने पढ़ाई है एक दो दिन में, अभी तीनों का मैंने बना लिया है pdf, उसे आपको टेलीग्राम में पोस्ट कर दूंगा। आप लोग वहाँ डाउनलोड करके फिर से ट्रांसलेट करने की कोशिश कीजिए, क्या क्या समझ आया, क्या क्या नहीं आया, कर पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से।